एक हज़ार वर्ष पूर्व चोल साम्राज्य के स्वर्णिम युग के आरंभ से पहले आकाश में एक धूमकेतु दिखाई दिया। चोल कुल से किसी एक का बलिदान ये धूमकेतु लेगा, ऐसा जोशियों ने कहा। राज्य में अशांति फैल गई, समुद्र में उफान आने लगे, षड्यंत्र ने महल को जकड़ लिया।
तलवार मैं केवल चोल साम्राज्य के लिए उठा सकता।
ये अपने अधिकारों के लिए लड़ नहीं सकते ना, इसीलिए हम सब चूहों की तरह प्राण बचाते भटक रहे हैं।
कडम्बूर के शंभू नारायण के महल में कुछ अनिष्ट होने की सूचना मिली है। तुम वहाँ जाकर पता लगाओ क्या हो रहा है।
जिसकी मृत्यु का समय नहीं आता उसे कोई नहीं मार सकता।
जो भी हो, मैं सिंहासन छोड़ने वाला नहीं हूँ।
अरुण मोरी और करिकालन को मिलकर यहाँ आने से हमें रोकना होगा।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो। एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है।
ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मजबूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नजर आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फिल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फिल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आंखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फिल्म में भी नजर आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फिल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मजा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नजर आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फिल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है मानो जिन दर्शकों के लिए वो फिल्म बना रहे हैं उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फिल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएंगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खजांची परवेतसर।
तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोझी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची परवेतसर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्रदराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हाशिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम की ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फिल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मजबूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नजर आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फिल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फिल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आंखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फिल्म में भी नजर आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फिल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मजा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। चियान विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नजर आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan वन मणिरत्नम टच के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फिल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है मानो जिन दर्शकों के लिए वो फिल्म बना रहे हैं उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फिल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएंगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी चियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खजांची परवेतसर।
तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोझी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्रदराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियां हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हाशिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम की ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है।
राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फिल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मजबूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नजर आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फिल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फिल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आंखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फिल्म में भी नजर आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फिल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मजा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। चियान विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नजर आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फिल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है मानो जिन दर्शकों के लिए वो फिल्म बना रहे हैं उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फिल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएंगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी चियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हाशिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam टच के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोझी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची परवेतसर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्रदराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम की ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है।
राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हाशिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फिल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मजबूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नजर आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फिल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फिल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आंखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फिल्म में भी नजर आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फिल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मजा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नजर आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan वन मणिरत्नम टच के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फिल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है मानो जिन दर्शकों के लिए वो फिल्म बना रहे हैं उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फिल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएंगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खजांची परवेतसर।
तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोझी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची परवेतसर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्रदराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियां हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हाशिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम की ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम की ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची परवेतसर।
तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan वन मणिरत्नम टच के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोझी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam touch के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम की ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है।
राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची पर्वतेश्वर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है, जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया, ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फिल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मजबूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नजर आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फिल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फिल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आंखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फिल्म में भी नजर आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फिल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मजा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नजर आता है। त्रिशा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan वन मणिरत्नम टच के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फिल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है मानो जिन दर्शकों के लिए वो फिल्म बना रहे हैं उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फिल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएंगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोरी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खजांची परवेतसर।
तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियाँ हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हंसिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता है, वहां पार्ट टू के लिए खास उत्सुकता पैदा नहीं होती। कुल मिलाकर Ponniyin Selvan ऐसी फिल्म है जिसे देखने से पहले आपको चोल राजवंश के इतिहास की थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। इसमें दिखाए गए किरदारों का पता होना चाहिए, अन्यथा आप उलझे रहेंगे। फिल्म का गीत संगीत इसकी कहानी में बंधा है, जबकि इसमें ए आर रहमान जैसा नाम शामिल है। फिल्म का कैमरा वर्क अच्छा है, मगर वीएफएक्स थोड़ा ओवर मालूम पड़ता है। मणिरत्नम की फिल्म देखते समय आश्चर्य होता है कि बिना वीएफएक्स के मानवीय संवेदनाओं का शानदार सिनेमा बनाने वाले निर्देशक तकनीक पर कितने ज़्यादा आश्रित हो गए हैं। सिनेमा के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छी कहानी और अच्छा लेखन। तकनीक उसे खूबसूरत से पर्दे पर उतारने का माध्यम मात्र है, उससे अधिक कुछ नहीं।
बाहुबली की सफलता से उन फिल्मकारों की हिम्मत बढ़ गई जो करोड़ों की लागत और दो तीन पार्ट में फ़िल्म बनाने की सोचा करते थे। कल्कि कृष्णमूर्ति के उपन्यास Ponniyin Selvan पर फ़िल्म बनाने का सपना फिल्मकार मणिरत्नम लंबे समय से देख रहे थे, लेकिन बजट और तकनीक उनकी राह में रोड़ा थे। पिछले कुछ वर्ष में बड़े बजट और दो तीन पार्ट में बनी फ़िल्मों की ऐतिहासिक कामयाबी के कारण ही वे Ponniyin Selvan नामक फ़िल्म लेकर आए हैं। यह फ़िल्म दो भागों में है, जिसका पहला भाग रिलीज़ हुआ है। कहानी सैकड़ों साल पुरानी है, जब चोल साम्राज्य का वैभव था और सिंहासन के लिए लड़ाई थी। फ़िल्म की कहानी आपको महाभारत और फ़िल्म बाहुबली की याद दिलाएगी, लेकिन राजनीति की शतरंज यहाँ भी जोरदार है। मणिरत्नम का ट्रीटमेंट फ़िल्म को देखने लायक बनाता है। Ponniyin Selvan देखने का यदि आप मन बना रहे हैं तो आपको यह फ़िल्म पहली फ्रेम से ही देखनी चाहिए और दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा। जगह और किरदारों के नाम जटिल हैं, जिन्हें याद रखने होंगे। साथ ही इस फ़िल्म में ज़्यादातर कलाकार ऐसे हैं जिनसे हिंदी भाषी दर्शक परिचित नहीं हैं और उन्हें भी याद रखने में कठिनाई होती है। लेकिन शुरू से यह कोशिश आप आरंभ कर देंगे तो काम आसान हो जाएगा और फ़िल्म का आप लुत्फ़ ले सकेंगे। कहानी सिंहासन के इर्द गिर्द घूमती है। राजा सुंदर चोला यानी प्रकाश राज के दो बेटे आदित्य यानी छिया विक्रम और अरुण मोजी यानी Jayam Ravi हैं। सेनापति पर्वतेश्वर यानी आर शरद कुमार राजा और उनके दो बेटों को रास्ते से हटाने का षड्यंत्र बनाता है। सुंदर को पर्वतेश्वर की योजना पता चलती है तो अपने बेटों को तंजौर आने के लिए कहता है। आदित्य के कुछ कारण हैं जिसकी वजह से वह तंजौर नहीं आना चाहता। अरुण मोजी तंजौर आना चाहता है, लेकिन उस पर हमला हो जाता है। इस मूल कहानी में कई किरदार और उनकी कहानियाँ हैं जो साथ साथ चलती रहती हैं, जैसे बहादुर और साहसी योद्धा वंती थेवन यानी कार्तिक की कहानी जो एक राज्य से दूसरे राज्य भटकता रहता है और पहले भाग में सबसे ज़्यादा फुटेज इस किरदार को ही मिला है। दरअसल यह किरदार सारी कड़ियों को जोड़ने के लिए रखा गया है। Ponniyin Selvan एक बहुत लंबा उपन्यास है जिसे फ़िल्म में समेटना आसान नहीं है। भले ही फ़िल्म दो भागों में बनाई गई हो, मणिरत्नम और उनकी टीम ने मुख्य घटनाओं को ही दर्शाया है। फिर भी फ़िल्म इतनी घटना प्रधान है कि दर्शकों के लिए फ़िल्म की गति के साथ चलना आसान नहीं है। फ़िल्म में लगातार नए किरदार आते रहते हैं, नई जगह दिखाई जाती है, इसलिए दर्शकों को लगातार अपडेट होते रहना पड़ता है। साथ ही यह भी याद रखना पड़ता है कि किस किरदार का किसमें क्या संबंध है। फ़िल्म के लेखकों के लिए भी यह चुनौती थी कि वे फ़िल्म को आसान रखे। उनसे जितना बन पड़ा उन्होंने किया ताकि दर्शक ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
एक बार आपने किरदारों को पकड़ लिया तो फ़िल्म देखने में आसानी रहती है। चोल साम्राज्य का दौर, सहमात का खेल, राज परिवार में होने वाले षड्यंत्र, विश्वास अविश्वास की लहर लगातार बहती रहती है। ड्रामा देखते समय कई सवाल भी दिमाग में कौंधते हैं, जिनमें से कई के जवाब दूसरे भाग में मिलेंगे, जो 2023 में रिलीज़ होगी। कहानी के साथ साथ मणिरत्नम का प्रस्तुतिकरण दर्शकों को जकड़े रखता है। मणिरत्नम की तकनीकी डिपार्टमेंट पर पकड़ मज़बूत है। हर डिपार्टमेंट में उनकी उपस्थिति नज़र आती है। गीत तथा नृत्य का इस्तेमाल कहानी को आगे बढ़ाने में किया है। ड्रामे को उन्होंने हल्का फुल्का रखा है और कुछ किरदार मज़ेदार भी हैं। नृत्य और शास्त्र कला का प्रदर्शन भी फ़िल्म को निखारता है। हर फ्रेम में उनकी क्रिएटिविटी भी दिखाई देती है। फ़िल्म की लोकेशंस और सेट शानदार हैं, आँखों को सुकून देते हैं। रवि वर्मन की सिनेमेटोग्राफी अद्भुत है। आउटडोर शूटिंग मणिरत्नम अल सुबह या शाम में करते हैं और यह बात इस फ़िल्म में भी नज़र आती है। जंगल, पहाड़, नदी, समुंदर फ़िल्म में किरदार की तरह दिखाई देते हैं। एक्शन और स्टंट सीन अच्छे से फिल्माए गए हैं। श्रीकर प्रसाद की एडिटिंग शार्प है, डबिंग उम्दा है। गीत के बोल अनुवाद में कम मज़ा देते हैं। ए आर रहमान का बैकग्राउंड म्यूज़िक शानदार है। खिलंदड़ के रोल में कार्ति ने दर्शकों का भरपूर मनोरंजन किया है और उनका किरदार बहुत अच्छे से लिखा गया है। सुंदर स्त्रियों के साथ उनकी बातचीत मनोरंजक है। छिया विक्रम को ज़्यादा फुटेज नहीं मिले हैं। संभव है कि दूसरे भाग में उनका रोल बड़ा हो। यही हाल Jayam Ravi का है। ऐश्वर्या राय बेहद खूबसूरत लगी हैं और राजसी हाव भाव उनके अभिनय में नज़र आता है। त्रिषा, शोभिता धुलीपाला, आर शरद कुमार, प्रकाश राज अपना प्रभाव छोड़ते हैं। Ponniyin Selvan one Mani Ratnam टच के कारण देखने लायक है। निर्देशक मणिरत्नम की Ponniyin Selvan पार्ट वन के हिंदी डब संस्करण की सबसे बड़ी समस्या है इसका दर्शकों से कनेक्ट। फ़िल्म इसी नाम के ऐतिहासिक उपन्यास पर आधारित है। देश, काल और किरदारों से दक्षिण के बाहर दर्शक जुड़ गए हैं। कठिन है, ऐसा नहीं है कि इस कहानी को समझा नहीं जा सकता, मगर समस्या स्क्रिप्ट है। लेखकों ने इसे कुछ इस तरह से लिखा है, मानो जिन दर्शकों के लिए वो फ़िल्म बना रहे हैं, उन्हें इतिहास का सारा ज्ञान है। नतीजा यह कि फ़िल्म देखते हुए इसकी कहानी और ऐतिहासिक घटनाक्रम को जानने में आपको अपनी ओर से काफ़ी कोशिश करनी पड़ती है। बीच बीच में अचानक नए किरदार आते हैं और घटनाक्रम घूमता है तो पुराने सिरे खो जाते हैं। अब तक आप कहानी के बारे में सब कुछ जान समझ सके, तब तक अंत आ जाता है और पता चलता है कि बाकी बातें अगले हिस्से में दिखाई जाएँगी। Ponniyin Selvan तमिल इतिहास में दसवीं ग्यारहवीं सदी के चोल राजवंश के राजा सुंदर और उनके दो पुत्रों, एक पुत्री और राजमहल के अंदर रचे जाने वाले षड्यंत्रों की कहानी है। राजा सुंदर यानी प्रकाश राज के दो पुत्र आदित्य कालीकरण यानी छियान विक्रम और और अरुलमोझी वर्मन यानी Jayam Ravi राज्य के उत्तर और दक्षिण में साम्राज्य विस्तार के लिए निकले हैं। राजा सुंदर बीमार हो जाते हैं और राज्य का खंजाची परवेतसर तमाम मंत्रियों और सेनापतियों को साथ लेकर सुंदर के भतीजे को राजगद्दी पर बैठाने का षड्यंत्र रचता है, जबकि उम्र दराज पर्वतेश्वर की अत्यंत रूपवती युवा पत्नी नंदिनी ऐश्वर्या राय बच्चन इस षड्यंत्र को धार देती है। राजा सुंदर की बेटी कुंदवाई यानी त्रिशा कृष्णन इन्हें विफल करने का प्रयास करते हुए दोनों भाइयों को वापस बुलाने के संदेश भेजती है। क्या भाई लौटेंगे? षड्यंत्रकारियों को कहाँ तक सफलता मिलेगी? आदित्य और अरुलमोरी की जिंदगियों की क्या कहानियां हैं? ऐसे कुछ सवालों के जवाब इस हिस्से में मिलेंगे तो कुछ को पार्ट टू के लिए छोड़ा गया है। हिंदी के दर्शकों के लिए Ponniyin Selvan पार्ट वन की समस्या न केवल देशकाल की है, बल्कि फिल्म की कथा पटकथा भी है। पटकथा में लंबे समय तक किरदार स्पष्ट नहीं होते और दर्शकों को उनके साथ उलझना पड़ता है। कहानी की रफ्तार बहुत धीमी है और बीच-बीच में आने वाले गाने मुश्किल पैदा करते हैं। इस ऐतिहासिक कहानी में मणिरत्नम और उनके राइटरों की टीम ने हल्के फुल्के कॉमेडी सीन पैदा किए हैं, मगर फिल्म के मिजाज से बिल्कुल बाहर नजर आते हैं। कई जगहों पर कॉमेडी बहुत पुरानी मालूम पड़ती है। कई एक्शन और कॉमेडी दृश्यों को ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खींचा गया है। फिल्म का जो एक महत्वपूर्ण ट्रैक जिसका प्रचार किया गया, उसकी काफ़ी बातें हुई, वह यह है, कहानी कालीकरण और नंदिनी की प्रेम कहानी है। Ponniyin Selvan में यह हिस्सा बेहद निराश करता है। दोनों की किशोरावस्था का प्रेम न तो फिल्म में ढंग से उभरता है और न ही उनकी नफरत असर पैदा करती है। यह सब बहुत तेजी से समेट दिया गया है। आदित्य और नंदिनी की प्रेम कहानी लगभग हाशिए पर है। राजा सुंदर के परिवार में अंदरूनी रिश्तों की बुनावट भी सतही और पर दिखाई गई है। पूरा फोकस राजमहल के विरुद्ध मंत्रियों, सेनापतियों के तथा राजपुत्रों की जान लेने की कोशिश करने वाले दुश्मनों पर है। अतः फिल्म इमोशन की कम और एक्शन की बात ज़्यादा करती है, मगर यह एक्शन असर पैदा नहीं करता। हिंदी डब के संवाद भी ऐसे नहीं हैं कि वह किरदारों में वजन पैदा करे। कई जगह पर बात बहुत हल्की हो जाती है। पार्ट वन जिन उलझनों के साथ बढ़ते हुए जहां खत्म होता।